हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। एक हसरत थी कि कभी वो भी हमें मनाए, पर ये कमबख्त दिल कभी उनसे रूठा ही नहीं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाई हो, शुभकामनाएं हो। तो चलिए शुरू करते हैं। रूठे हुए अपनों को मना लूंगा एक दिन, दिल का घर फिर से बसा लूंगा एक दिन। लगने लगे जहां से हर मंजर मेरा मुझे, ख्वाबों का वो जहान बना लूंगा एक दिन। अभी तो शुरुआत हुई है इस सफर की, बेरंग जिंदगी में रंग सजा लूंगा एक दिन। आप भी अगर यही जज्बा रखोगे तो यकीन मानिए आप अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे। मंजिलें बहुत हैं और अफसाने भी बहुत हैं, जिंदगी की राह में इम्तिहान भी बहुत हैं। मत करो दुख उसका जो कभी मिला नहीं, दुनिया में खुश रहने के बहाने भी बहुत हैं। फर्क सिर्फ सोच का होता है, सकारात्मक या नकारात्मक, वरना सीढ़ियां वही होती हैं जो किसी के लिए ऊपर जाती हैं और किसी के लिए नीचे आती हैं। डर मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर। खुद ब खुद मेरे नजदीक आती गई मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर। बेजान चीजों को बदनाम करने के तरीके कितने आसान होते हैं। लोग सुनते हैं छुप छुप के बातें और कहते हैं कि दीवारों के भी कान होते हैं। किसी की अच्छाई का इतना फायदा मत उठाइए कि वह बुरा बनने पर मजबूर हो जाए। बुराई तो छोटी सोच वाला इंसान ही करता है, बड़ी सोच वाले तो माफ करते हैं। अकेले हो तो विचारों पर काबू रखो और सबके साथ हो तो जुबान पर काबू रखो। उजालों में मिल ही जाएगा कोई ना कोई, तलाश उस हीरे की है जो अंधेरों में भी साथ दे। मैं वो खेल नहीं खेलता जिसमें जीतना फिक्स हो, क्योंकि जीतने का मजा तब है जब हारने का रिस्क हो। मन का झुकना बहुत जरूरी है, मात्र सर झुकने से परमात्मा नहीं मिलते। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर रहेगा पीला, और जो लकी नंबर है भाग्यशाली अंक वो नंबर एक बन रहा है आज के लिए। आज कंसंट्रेशन कम होने की वजह से छोटे छोटे कामों में आज काफ़ी गलतियां हो सकती हैं आपसे, और आपको ऐसा लगेगा कि जैसे किसी ने कुछ कर दिया हो। अरे ऐसी वैसी कोई बात नहीं है, बस आपको कंसंट्रेशन बिगड़ा है।
मन की चंचलता का असर आज दिन भर आप पर ही रहेगा। इम्पॉर्टेंट कामों को आज ही निपटाने की कोशिश कीजिएगा जितना हो सके, वरना आपका बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है, ये आप खुद जानते हैं। इसलिए पहले आपको वो काम निपटा लेना चाहिए। मित्र परिवार के साथ आज काफ़ी अच्छा मेलजोल बना रहेगा। आज आप बॉस के साथ कहीं यात्रा पर जा सकते हैं। अपने विचारों का ताना बाना बिखरने मत दीजिएगा, ज़रा संभल कर रहिए, वरना आप जो है असमंजस में पड़ सकते हैं। इसी के साथ ही सितारे ये भी कहते हैं आपके बारे में कि अगर आप इन्वेस्टमेंट की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन बहुत ही खास और बहुत ही उत्तम रहेगा, क्योंकि ग्रहों की स्थितियां आपके लिए अनुकूल बनी हुई हैं आर्थिक दृष्टि से भी। प्रॉपर्टी या अन्य किसी भी कार्य से रिलेटेड रुकावटें किसी मित्र के द्वारा आज हल हो सकती है। आज आपको कोई ऐसी चीज़ मिल सकती है जिसके कारण आप हर चीज़ को ठीक कर पाएंगे, इसलिए आपको हमेशा प्रयास करता रहना होगा, हाथ पैर मारते रहने होंगे। नेगेटिव प्रवृत्ति के लोगों से दूरी जितनी हो सके उतनी बना कर रखिएगा। उनकी संगत करने से आपके भी मानहानि हो सकती है। और हाँ, अपने बच्चों का भी ध्यान दीजिएगा, कहीं वो भी कहीं किसी गलत संगत में ना पड़ जाएं, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिजूल के कार्यों में पैसा खर्च होगा। इस समय घर के बड़े बुजुर्गों को आपकी देखभाल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए उनकी देखभाल कीजिए, उन्हें जो भी चीज़ें चाहिए उन्हें प्रोवाइड कीजिए, आखिर आपका ये फ़र्ज़ बनता है। कार्यक्षेत्र में आपके द्वारा की गई मेहनत के बहुत ही बढ़िया परिणाम जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं। साथ ही में आज सितारे आपके बारे में कहते हैं कि दिन की शुरुआत में आप भावनात्मक रूप से थोड़े कमज़ोर नजर आ सकते हैं। अपनी भावनाओं का असर आपकी फैसला लेने की क्षमता पर ना होने दीजिएगा। प्रलोभन की तरफ आप आकर्षित हो सकते हैं, लेकिन आप अपने जो है मार्ग है उस पर हटने में प्लीज़, आप जो भी आपका लक्ष्य है उस पर आपको डटे रहना है, फोकस करना है। काम पर आज आपको विशेष रूप से ध्यान देने की भी ज़रूरत है। साथ में पिछले कुछ समय से जिन कार्यों में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें आ रही थी, रुकावटें आ रही थी, काम नहीं बन पा रहे थे, अब उन कार्यों को पूरा करने का उचित समय है और आपके काम भी बनते चले जाएंगे, चिंता मत करें। आज ग्रहों की स्थितियां और भाग्य आपके पास ही रहेगा, पक्ष में रहेगा। आपको अपनी मेहनत और पराक्रम के अनुरूप बहुत ही उचित रिजल्ट देखने को मिल सकता है, जिससे आप काफ़ी हद तक संतुष्ट रहेंगे। इस समय अपने विचारों को पॉजिटिव बनाकर रखना बेहद ज़रूरी है। स्वभाव में शक और संशय, ये छोटी छोटी स्थितियां आप जो हैं आपके लिए पैदा हो सकती है और ये दूसरों के लिए बहुत ही परेशानी का कारण बन सकती है, इसलिए आपको ध्यान देना है। और हाँ, आज आर्थिक स्थिति भी थोड़ी सी कमज़ोर लग सकती है कई लोगों को, लेकिन ज़्यादातर पॉजिटिव और बढ़िया रहेगी। चिंता मत कीजिए, समय रहते सब ठीक हो जाएगा।
अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं व्यवसाय यानी कि बिजनेस की, करियर की। आज किसी अनजान व्यक्ति से मित्रता में और भी ज़्यादा घनिष्ठता हो सकती है और उसकी कोई इंपॉर्टेंट सलाह आपके बिजनेस के लिए काम आ सकती है। व्यवसाय से रिलेटेड नए संपर्क सूत्र भी बनते चले जाएंगे, लेकिन अपने इंपॉर्टेंट काम चीज़ें जो हैं सबसे पहले कीजिए। साथ ही आज डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं उनको आज देखभाल करनी बहुत ही ज़रूरी है, उनके गुम होने की आशंका नज़र आ रही है। आज काम में कई लोगों का मन नहीं लग पाएगा, जिसकी वजह से आप काम कंप्लीट ही नहीं कर पाएंगे। आप कल कल करते जाएंगे और आपका टारगेट जो है वो पूरा नहीं हो पाएगा ठीक से, तो आप पर काम का बोझ भी बढ़ जाएगा इससे। फिर उसके बाद आपको गिल्ट महसूस होगा, इसलिए पहले से ही ज़रा आपको काम निपटा लेना चाहिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आज कार्य क्षेत्र में आपके द्वारा बहुत ही मेहनत जो आपने की थी उसका रिजल्ट बहुत बढ़िया मिल सकता है, जिसकी वजह से जो है तनाव भी थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन ठीक हो जाएगा। लेकिन अब इस परिस्थितियां बेहतर होती धीरे धीरे नज़र आ रही हैं, रिजल्ट जल्दी ही अच्छा मिलने वाला है। शांति बनाएं, धैर्य बनाकर रखिए, ये बहुत उचित रहेगा। और हाँ, अपने कॉन्टैक्ट्स को और भी ज़्यादा बेहतर बनाइएगा। इसी के साथ ही आज काम को वक्त पर पूरा ना करने की वजह से मानसिक परेशानी भी हो सकती है, जिसकी वजह से सिर दर्द वगैरह, पेट दर्द वगैरह या फिर आप जो हैं बहुत ही चिड़चिड़ेपन से आप नज़र आने वाले हैं, तो उसका असर आपके परिवार पर भी देखने को मिल सकता है। इसलिए आपको जो है अपने स्वभाव को ठीक रखना पड़ेगा। उतना ही काम जो है टारगेट अपने ऊपर लीजिए जितना आप कर सकते हैं, ओवर मत कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की लव लाइफ की ओर। तो लव लाइफ आज आपके बारे में कहती है कि पार्टनर के स्वभाव की वजह से आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। पति पत्नी के संबंध सामान्य रहेंगे, नॉर्मल रहेंगे। प्रेम संबंधों में गलतफहमी की वजह से कई लोगों में कुछ तनाव हो सकता है। रिलेशनशिप को ठीक करने के लिए किया गया जो प्रयास है वो आपकी गलती की वजह से नाकामयाब भी हो सकता है। अपने बर्ताव के प्रति सतर्कता रखिएगा, जितना हो सके अपनी वाणी पर जो है मधुरता लाइए, अच्छे शब्दों का इस्तेमाल करें। अगर आपने कुछ भी उल्टा सीधा बोल दिया तो आपका जो पार्टनर है वो आपसे नाराज़ हो सकता है। और हाँ, ये बहुत ही बड़ी बात होगी अगर ये जो है चीज़ छोटी छोटी बातों के कारण बड़ी बातें होगी तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा आपके रिश्ते के लिए। इसलिए रिश्ते को बचाने के लिए आपको जो है प्रेम और प्यार से काम लेना होगा। आज घर में सभी सदस्यों के बीच में भी आपसी सामंजस्य बरकरार रहेगा। प्रेम संबंधों में अधिक प्रगाढ़ता लाने के लिए आपको भरसक प्रयास करना चाहिए। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य आज आपके लिए कहता है कि ब्लड प्रेशर और थायराइड जिनको है उनको जांच करवानी चाहिए। इस समय इस तरह की कोई परेशानी होने की आशंका नजर आ रही है। पानी का प्रयोग योग्य मात्रा में करना जरूरी है, जितना पानी चाहिए उतना ही इस्तेमाल कीजिए, फालतू पानी मत बहाइएगा।
आज खांसी, जुकाम, बुखार जैसी कई लोगों को समस्याएं घिर सकती हैं। लापरवाही ना करके बल्कि उसका उचित इलाज कराइए और हाँ, जितना हो सके ठंड से बचाव करने के लिए मोटे कपड़े पहनिएगा। आज कई लोगों को घुटनों और मांसपेशियों में दर्द वगैरह हो सकती है, इसके लिए आपको जो है फ़ौरन इलाज करवाना चाहिए। तो चलिए अब हेल्थ के बाद अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए कहता है कि आज आपको भगवान गणेश जी को गुड़ चढ़ाना चाहिए। साथ ही में आज फूलों की माला माता के मंदिर में अवश्य चढ़ाएं और हो सके तो लाल चुनरी भी भेंटा कीजिएगा। इसी के साथ ही आज दुर्गा कवच या फिर आप कीलक स्तोत्र का पाठ पढ़ सकते हैं, बहुत ही उम्दा फायदा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर।